नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कच्ची हल्दी के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, अगर आप कच्ची हल्दी के गुण के बारे में नहीं जानते हैं तो आज मैं आपको कुछ ऐसे फ़ायदे बताऊंगी जिन्हें सुनकर आपकी health बहुत ही अच्छी हो जाएगी। यह आपकी health के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। ayurveda में हल्दी दवा के रूप में उपयोगी किया जाता है। इसमें औषधीय गुण पाए जाते हैं जो कई तरह की बीमारियों में फ़ायदेमंद होते हैं। आमतौर पर लोग हल्दी पाउडर का यूज़ करते हैं, लेकिन कच्ची हल्दी अधिक फ़ायदेमंद होती है। खासकर डायबिटीज़ में कच्ची हल्दी रामबाण दवा है। इसके अतिरिक्त कई बीमारियों में कच्ची हल्दी रामबाण उपाय है। हालांकि कच्ची हल्दी का सेवन करना कठिन होता है। अगर आप कच्ची हल्दी के सेवन से परहेज करते हैं तो आप इस तरह कच्ची हल्दी का सेवन कर बीमारियों से बच सकते हैं। आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि कच्ची हल्दी के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा है कैंसर में। जी हाँ, कई शोध में खुलासा हो चुका है कि कच्ची हल्दी में एंटी कैंसर के गुण पाए जाते हैं। इसके सेवन से कैंसर का खतरा कम हो जाता है। साथ ही कच्ची हल्दी ट्यूमर को भी समाप्त करने में सक्षम है। ट्यूमर तब होता है जब कोशिकाओं के डीएनए में खराबी आ जाती है। अगर आप कैंसर से बचना चाहते हैं तो आपको हल्दी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है वज़न कम करने में। बढ़ते वज़न को कम करने के लिए कच्ची हल्दी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। इस बारे में उनका कहना है कि अगर आप लोग दूध के साथ कच्ची हल्दी को पीसकर अगर आप दूध के साथ सेवन करते हैं तो इससे आपका वज़न बहुत ही जल्दी कम हो जाएगा। कच्ची हल्दी के सेवन से बढ़ते वजन को नियंत्रित किया जा सकता है। इसके लिए कच्ची हल्दी को पीसकर दूध के साथ सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फायदे की। अगला फायदा है डायबिटीज़ के मरीजों के लिए। कच्ची हल्दी डायबिटीज़ में बेहद फायदेमंद होती है। इसके लिए डायबिटीज़ के मरीजों को रोज़ाना सुबह के नाश्ते में कच्ची हल्दी युक्त दूध का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है कील मुहासों। हल्दी को सुंदरता के लिए दवा बताया गया है। इस शोध के अनुसार कच्ची हल्दी में एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं, जिनसे त्वचा में निखार आता है, साथ ही कील मुहासों से छुटकारा मिलता है। इसके लिए कच्ची हल्दी का फेस पैक बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके चेहरे के कील मुहासे बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे और आपका चेहरा बहुत ही सुंदर बन जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कच्ची हल्दी का सेवन किस प्रकार करना है। अगर आपको कच्ची हल्दी सेवन करने में तकलीफ़ होती है तो आप कच्ची हल्दी का अचार बनाकर आहार में शामिल कर सकते हैं। साथ ही आप कच्ची हल्दी को पीसकर दूध में मिलाकर सेवन भी कर सकते हैं। यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहती हूँ। अगर आपको हल्दी से कोई एलर्जी है तो आप बिना डॉक्टर की सलाह लिए इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको हल्दी का इस्तेमाल करना है तो आप एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यह थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।